क्या आप टैक्स बचाने के लिए फाइनशनल एर के एंड होने का बइड करते हैं और मार्च में डिसाइड करते हैं कि आपको कहां पर इंवेस्ट करना है ताकि आप टैक्स बचा सके तो ये वीडियो आपके लिए है नमस्कार मेरा नाम है प्रिया स्वागत है आपका investing done right में. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ऐसे कौन से 5 mistakes है जो कि taxpayers करते हैं अगर वो अपने investments को delay कर देते हैं March के लिए और March में जाके decide करते हैं कि उनको कहां पर invest करना है. अपने मेरे वीडियो को subscribe कर लिया है तो बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरे वीडियो की latest notification मिलती रहें. तो चलिए शुरू करते हैं. Mistake 1 है doing in March the financial year end. जब हम मार्च के मिली में decide करते हैं कि हमें कहां पर invest करना है तो उस समय में हमारे उपर tax saving का बहुत जादा pressure होता है. जिस चकर में हम ऐसे जगहों पर invest कर देते हैं जहां पर हमें पाइदे की जगह पर नुकसान होता है. हम अपने application process में भी गल्पिया करने लगते हैं. In fact, हम tax saving के लिए credit card तक का use कर देते हैं. कितनी बार तो हम ज़रू से ज़ादा invest कर देते हैं tax saving instrument में. जैसे कि अगर आप salivate individual है और आपका provident fund करता है, तो शायद आपको बता होगा कि PF ATC की category में आता है. कितनी बार tax peers अपनी tax saving के time में PF को consider ही नहीं करते हैं और ज़रू से ज़ादा अलग ATC instruments में invest कर देते हैं tax बचाने के लिए. तो वहाँ पर आपको फाइदा नहीं होता है, actually में आपको नुचसान होता है. एक सबसे बड़ा नुचसान जो होता है, वो होता है interest पे. अगर आपने financial year के start में ही invest करना शुरू कर दिया होता, तो year end मतलब March में आपको अच्छा खासा interest भी मिल दिया होता. क्यूंकि आप March में invest कर दे हैं, तो उस case में वो interest आपको नहीं मिलता है. इस problem का solution यही है कि आप financial year के start होते ही invest करना शुरू कर दीजे. SIP में invest कीजे, थोड़ा-थोड़ा invest कीजे, ATC में कितना amount आपको invest करना है या आपको tax saving के लिए total कितना amount invest करना है, उसको calculate कीजे, उसको SIP में convert कर दीजे और फिर invest कर दीजे. Otherwise, आप financial year के mid में भी invest करना start कर सकते हैं, इससे आप उस pressure से बच जाएंगे, जो की आपके उपर में होता है मार्च महिने के समय में. Second point is not understanding various tax rules to save taxes. Tax saving केवस savings के थ्रू ही नहीं कर सकते, बलकि खर्चे के थ्रू भी कर सकते हैं. जैसे कि हम सबको पता होता है कि हम जो home loan लेते हैं, उसके interest पे हमें taxation में benefit मिल जाता है. इस तरीके से बहुत अलग तरीके के spending होते हैं, जिस पे आप benefit उठा सकते हैं. जैसे कि अगर आपने अपने बच्चों के high education के लिए loan लिया है, तो उस loan के interest पे आप up to 8 years तक interest पे deductions claim कर सकते हैं. और सबसे मज़े की बात तो यह है कि वहाँ पे कोई capping नहीं होती है. इस तरीके से अगर आपने कहीं पे donations की हैं, तो उस donations पे आपको benefit मिल जाता है. अगर आपको किसी तरीके के disability है या chronic illness है, तो वहाँ पे भी आपको अच्छा कासा deductions claim कर सकते हैं. हमें पता होना चाहिए कि spendings और savings दोनों अलग-अलग categories है. Spending करके आप कैसे tax benefit कमा सकते हैं और saving करके आप कैसे tax benefit कमा सकते हैं. अगर आपको इसकी knowledge होगी, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा tax बचा पाएंगे. Blindly picking tax saving products without evaluating liquidity. इंडिया में endowment plans बहुत ज़्यादा famous हैं. ऐसे plans जहां पे locking बहुत लंबे time का होता है. बहुत तरीके के plans होते हैं, जहां पे आप continuously 15-20 years तक आप save करते हैं. फिर उसको 15-10 साल और छोड़ते हैं, major होने के लिए, आप हर साल कुछ-कुछ premiums बे करते हैं. Liquidity यहां पे बहुत low होती है. तबसे मज़े की बात तो यह है कि यहां पे rate of return होता है, वो भी बहुत low होता है. इतना कम होता है कि inflation को भी वो hardly beat कर पाते हैं. और इस टाइब के plans हम लोग के बीच में बहुत ज़ादा famous हैं. रीजन उसका यह होता है कि यह plans हमें agent sell करते हैं. उनका commission बहुत अच्छा खासा होता है. कोई agent आपको commission के बार में तो obviously नहीं बताएगा. आपको benefit दिखाएगा और उस benefit के जहासे में आप first जाते हैं और ऐसी जगहों पर invest कर देते हैं जहाँ पर liquidity बहुत कम होती है. मतलब जब आपको पैसे की जरुरत होगी आप निकाली नहीं पाएंगे. निकालने जाएंगे तो वहाँ पर exit load ही आपको अच्छा कासा pay करना पड़ेगा. मतलब saving भी आपने की, सारा expenses भी आपने उठाएं लेकिन जब आपको पैसों की जरुरत पड़ी तो उसका exit load भी आप ही के जेब से जाएगा. तो इस तरीके के investment options से बचना चाहिए. Condition बहुत simple है, जब आप saving करने के लिए जाएं. तो अपने आप से एक simple question पूछें कि आप इस saving को क्यों कर रहे हैं? आपको इस amount के जरुवत कब पड़ सकती है? क्या उस duration के बीच में भी आपको जरुवत पड़ सकती है? अगर आपको break करना पड़ता है, तो वहाँ पर कोई exit load है? तो इस तरीके के सवाल, अगर आप अपने आप से पूछेंगे, तो आप गलती करने से बच जाएंगे. Fourth mistake है, mixing insurance with investment. जब हम investment करने के लिए जाते हैं, तो हमें returns तो अच्छे चाहिए ही, लेकिन हमें एक ही product में multiple benefits चाहिए. उस चकर में हम insurance को investment के साथ में mix कर देते हैं. आप तो पता भी नहीं लगता है कि ये products आपकी जेग पर कितने भारी पड़ते हैं. उसमें सबसे बड़ा example है ULips का, equity link savings schemes. यहां पे जब आप invest करते हैं, आपको लगता है कि यहां पे आपको insurance का benefit भी मिल रहा है, आप जिनने जो save किया है, वो amount भी आपको थोड़े time के बाद में पूरा मिल जाएगा, उसके ऊपर आपको returns भी मिलेंगे, तो इतने सारे benefit देखकर आप वो products खरद लेते हैं, यही तो आप स्टार्ट कर सकते हैं, वो भी बहुत जादा हाई होता है, जिस insurance के नाम पर ULips आपको बेचे जाते हैं, वो cover भी बहुत कम होता है, तो वो hardly आपकी family को cover up कर पाता है, इसके अलाबा, liquidity भी बहुत कम होती है, अगर आपको किसी current से पैसा निकालना पड़े, तो उस case मे exit load भी आप ही को pay करना पड़ता है, solution बहुत simple है, generally जब आप ULips खरिते हैं, एक example से समझ लेते हैं, let's say, कोई ULips आपको मिला है, जहां पर आपको हर महिना 10,000 रोपे सेफ करने हैं, next 12 years के यहां पर आपकी family को cover मिल जाता है, 12 lakh का, अगर आपको कुछ हो जाता है, इसके अला 9,000 किसे mutual fund में invest कर दीजे, जैसे कि index fund जो कि बहुत safe होते हैं, वहां पर आपको longer duration मतब 10 साल या उससे उपर में 12-13% का return अराम से मिल जाएगा, और 1,000 रोपे जो बचे हैं, उसको term insurance में invest कर दीजे, और उस 1,000 में आपको तकरीवन 1 करोड तक का cover मिल जाएगा, आपकी age के ह साब से cover मिल जाएगा, तो ये एक अच्छा combination हो सकता है, instead of buying such insurance plus investment plans, 5th point है, unable to diversify investment, जब हम investment करते हैं, तो diversification बहुत सादा essential होता है, risk और security दोनों को balance करना बहुत सादा ज़रूरी होता है, इसलिए equity और debt को combination आपके age factor पर depend करता है, जब हम invest करते हैं, तो longer duration में हमें returns में focus करना चाहिए, अगर आप short duration के लिए invest कर दे हैं, तो बहाँ पर security पर focus करना चाहिए, लेकिन सचाई तो ये है कि हम ऐसी जगहों पर invest कर देते हैं, जहां पर liquidity बहुत कम होती है, longer duration में returns बहुत जादा कम मिलते हैं, जो कि inflation तक को बीट नहीं कर पाते हैं, अगर हमें break कर करना पड़े, तो उस case में exit load भी हमें अपने pocket से ही पे करना पड़ता है, solution बहुत simple है, अगर आप अपने career के starting phase में हैं, आप अच्छा-कादा रिस्म ले सकते हैं, तो आप ऐसी जगहों पर invest कीजिए, जहां पर returns आपको high मिले, अगर आप retirement के नस्दीक हैं, उस case में आपको security पर जादा focus करना चाहिए, और ऐसी ही जगहों पर invest करना चाहिए, तो इस तरीके से आप अपने investment portfolio को diversify कर सकते हैं, और उसका benefit उठा सकते हैं, आश्या करती हूँ कि आपको ये video पसंद आया होगा और helpful लगा होगा, अगर आपके कोई भी सुझावों, तो वो आप comment box में ड अगर आप subscribe करेंगे तो आपको मेरे नए videos की latest notification आती रहें